युहन्ना रचित सुसमचार बीस्वा अध्याय दूसरा चेला निकल कर कब्र की ओर चले और दोनों साथ साथ दौड रहे थे परंतो दूसरा चेला पत्रस से आगे बढ़कर कब्र पर पहले पहुँचा और जुक कर कपड़े पड़े देखे तो भी वह भीतर न गया तब शमौन पत्रस उसके पीछे पीछे पहुँचा और कब्र के भीतर गया और कपड़े पड़े देखे और वह अंगोचा जो उसके सिर से बंधा हुआ था कपड़ों के साथ पड़ा हुआ नहीं परंतु अलग एक जगह लपेटा हुआ देखा तब दूसरा चेला भी जो कब्र पर पहले पहुचा था भीतर गया और देखकर विश्वास किया वे तो अब तक पवितर शास्त की वह बात न समझते थे कि उसे मरे हुँँ में से जी उठना होगा तब ये चेले अपने घर लोट गए परंतु मर्यम रोती हुई कब्र के पास ही बाहार खड़ी रही और रोते रोते कब्र की ओर जुक कर दो स्वर्ग दूतों को उज्वल कपले पहने हुए एक को सिराहने और दूसरे को पैताने बैठे देखा जहां ईश्यू की लोथ पड़ी थी उन्होंने उससे कहा हे नारी तू क्यों रोती है उसने उनसे कहा वे मेरे प्रभु को उठा ले गए और मैं नहीं जानती की उससे कहां रखा है यह कहकर वे पीछे फिरी और ईश्यू को खड़े देखा और न पहचाना कि यह ईश्यू है इशु ने उससे कहा, हे नारी, तू क्यों रोती है, किसको ढूंडती है, उसने माली समझ कर उससे कहा, हे महराज, यदि तूने उससे उठा लिया है, तू मुझ से कहे, कि उससे कहा रखा है, और मैं उससे ले जाऊंगी इशु ने उससे कहा, मरियम, उसने पीछे फिरकर उससे इबरानी में कहा, रभूनी, अर्थात, हे गुरू, इशु ने उससे कहा, मुझे मत चू, क्योंकि मैं अब तक पिता के पास उपर नहीं गया, परंतु मेरे भाईयों के पास जाकर, उन से कह दे, कि मैं अपने पिता, और तुम्हारे पिता, और अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास उपर जाता हूँ, मरियम, मगदलीनी ने जाकर चेलों को बताया, कि मैंने प्रभू को देखा, और उसने मुझ से ये बातें कहीं, उसी दिन जो सब्ताह का पहला दिन था, संध्या के समय जब वहां के द्वार जहां चेले थे, यहुदियों के डर के मारे बंद थे, तब इशु आया और बीच में खड़ा होकर उनसे कहा, तुम्हें शांती मिले, और यह कहकर उसने अपना हाथ और अपना पंजर उनको दिखाए, तब चेले प्रभू को देखकर आनंदित हुए इशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हें शांती मिले, जैसे पिता ने मुझे भेजा है, वैसे ही मैं भी तुम्हें भेजता हूँ, यह कहकर उसने उन पर फूखा, और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो, जिनके पाप तुम ख्षमा करो, वे उनके लिए ख्षमा किये गए हैं, परंतु बारहों में से एक व्यक्ति, अर्थात थोमा, जो दिदुमुस कहलाता है, जब ईश्यु आया, तो उनकी साथ न था। जब और चेले उससे कहन लगे, कि हमने प्रभु को देखा है, तब उसने उनसे कहा, जब तक मैं उसके हाथों में कीलों के छेद न देखलूं, और कीलों के छेदों में अपनी उंगली न डालूं, और उसके पंजर में अपना हाथ न डालूं, तब तक मैं प्रतीती नहीं आठ दिन के बाद उसके चेले फिर घर के भीतर थे और थोमा उनके साथ था और द्वार बंद थे तब ईशु ने आकर और बीच में खड़ा होकर कहा तुम्हें शांती मिले तब उसने थोमा से कहा अपनी उंगली यहां लाकर मेरे हाथों को देख और अपना हाथ लाकर मेरे पंजर में डाल और अविश्वासी नहीं परंतु विश्वासी हो यह सुन्थोमा ने उतर दिया हे मेरे प्रभु हे मेरे परमेश्वर यिशु ने उससे कहा तुने तो मुझे देख कर विश्वास किया है धन्य वे हैं जिन्होंने बिना देखे विश्वास किया यिशु न और भी बहुत चिन्ह चेलों के सामने दिखाए, जो इस पुस्तक में लिखे नहीं गए, परंतु ये इसलिए लिखे गए हैं कि तुम विश्वास करो कि यीशु ही परमेश्वर का पुत्र मसी है और विश्वास करके उसके नाम से जीवन पाओ.